हलो प्रेंट्स में नाम है वरुण चित्रा स्टड़ी की प्रक्राइब को स्वागत है आपके सामने एक सिलोग का कोशन है यह बहुत वाइरल हो रहा है टेलीग्राम चैनल पे हर ग्रूप में इस कोशन के बारे में चर्चा हो दिए तो देखते हैं इसका सही आंसर क्या है अपन सिप्ली स्टेट्मेंट पड़ेंगे क्या लिखा है only a few a r b तो पहले स्टेट्मेंट से मैं ऐसा के सकता हूं कुछ a ही भी है तो मैं ऐसा के सकता हूं यह वाला जो भाग a का यह b नहीं होगा only a few वाले में अपन ऐसी कंडिशन ना दें कोई भी छोटा सा डोट b में न पूरा भी है यह सी है ठीक है मैंने लिख लिया आगे कहा रहा है no b is d यह जो b है यह d नहीं है तो मैं असे यहां पर लिखके इसको क्रोस कर देता हूं ठीक है इतना सबको क्लियर है अब कंक्लूजन बन पर चलते हैं अब देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए बन को चेक करोंगे तो आपका इदर ओर जित्ते भी लोग इस यहां पर इदर ओ लगा रहे हैं इस बहुत धर बनता है यह दिखो आई-दर और बनता है कंक्लूजन में तो लिखा हो सं मोट एक तो आटर ओर आपके ऐसे बन जाता है दूसरा कैस किया है फैसे है एक जगे ल और उर कैसे बनता है, एक जगे सम हो, सम नोट हो मतलब एक जगे positive होग paar और तब ही बनता है अब देखो आपने इससमें पड़़ा यहां पर नोट लिखा हो है कैसे एकषे क्समले मतलब जो एक पर क्ल जो बाज़ए क्समाव का इसन नहीं है अगर थेकुद he तो हम मन में बना के देखते हैं मन में possibility बना के देखते हैं क्या यह वाली statement था ही हो सकती है क्या हम इसकी possibility बनाते हैं उसने कहा कुछ A C नहीं है अब आप देखो एका जो direct relation क्या गिवन है क्या यह का direct relation C से given तो हम यहां पे कैसे कह सकते हैं यह का some part करते हैं डिना एक बाद मैं माल लेता हूं आपने अपने आपको प्रूफ करना बता रहूं ठीके इस वाले को प्रूफ करने के यह हमारे को मन में जो अपन सोचते हैं कि कैसे सही नहीं होगा वो मैं आपको बताने जा रहा हूं उसने क्या का था only a few a is b तो मैंने only a few a is b बना दिया ठीक है यह वाला पार्ट भी वे नहीं जाएगा अब देखो उसने कहा some a is not c अगर मैं a को भी c के अंदर ले लू अगर मैं a को भी c के अंदर ले लू तो क्या गलत माना जाएगा बिल्कुल भी गलत नहीं माना जाएगा क्योंकि उसने खुद नहीं कहा है all b r c तो मैंने b को तो already c में ले लिया अब मैंने a को भी ले लिया किसी ने मुझे रोका ही नहीं कोई ऐसी condition यहाँ पे statement में नहीं है जो मुझे रोक सके कि मैं पूरा a c में नहीं ले सकता तो इसका मतलब यह है a c में पूरा जा सकता है इसका मतलब हम कभी भी नहीं कह सकते कि a का कुछ भाग c नहीं होगा अगर हम इसको possibility में बनाएंगे तो यह बन जाएगा इसका मतलब हमारा answer हो जाएगा ना तो a ना तो b option 1 भी इसका answer नहीं होगा option number 2 भी इसका answer नहीं होगा नाइदर कंक्लूजन वर नोन कंक्लूजन सेकेंड इसका अंसर होगा नाइदर यह बहुत ही कंक्लूजन से लोग है आप इसको अच्छे से बिल्कुल बेशिक से समझीए आप पॉसिपलीटी बनाइए क्योंकि ऐसे कभी भी कोशिन आते हैं तो अपन पूसिपलीटी रखके देखते हैं क्या वाला पार्ट अपन पूरा अंदर ले जा सकते हैं बिल्कुल ले जा सकते हैं और यह वाला भी केस वह लिट नहीं हुआ यह जो इन्होंने वन स्टेट्मेंट में दिया था तो ऐसे आप इसको करिए ठीक है तो आपको पता चल गया यहां पर हमारा यह जो लिए चलियिए इसका तक बडा बा Prime कैसे लिख सकते हैं समसी थिनोटे अब तो मैं ऐसा कह सकता हूँ एहां पर बना अपने है Just कहा मुल्लिया फ्यू ए रभी तो यह मैंने बना दी हैं पर इतना सब को समझ में आरा जैसा पहले बना आता अब वह कह रहा है कुछ भाग यह नहीं तो मैं पूरा सी में ले सकता हूं क्या देखो कैसे ले सकता हूं पूरा सी में अब हम conclusion number इस one की बात करें ठीक है अब हम conclusion number one की बात करें अब देखिए इसको अपन मन में कैसे सोच सकते हैं मन में ऐसे सोच सकते हैं कि a का यह जो यह वाला भाग है यह b में नहीं जाएगा पर पूरा b तो मैं अंदर ले सकता हूँ ना यह वाला भाग फिद भी चोटा सी अब देखो सी का पूरा भाग ती को मैं पूरा का पूरा एक अंदर लेया क्या किसी ने मुझे रोका क्या यहां पर ऐसी कोई भी statement है जो मुझे कहें कि का पूरा भाग नहीं जा सकता अगर ऐसी कोई statement ही नहीं है तो यह वाला जो option में आगया होगा बहुत ही कोशन था आप इसमें कंफ्यूज मत हुए बस बेसिक से आप इसको करिए चली मिलते हैं नेक्स वीडियो में